खास बात है सिद्धार्थ आनंद की फिल्म के बारे में, क्या होगा फिल्म में प्रभा के होने से? मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का Bollygrad Studioz में। सिद्धार्थ आनंद एक भारतीय फिल्म राइटर और डायरेक्टर हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत फिल्म कुछ खट्टी कुछ मीठी से की थी, जिसमें वो एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे। उन्होंने उसके बाद हम तुम लिखी और बाद में सलाम नमस्ते से अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू किया। सलाम नमस्ते अब्रोड में highest earning film of the year रही और वो भी इसमें स्पेशल रोल में थे। उन्हें फिल्म बैंग बैंग और वॉर से रिकॉग्निशन मिला और दोनों ही हाईएस्ट ग्रोसिंग इंडियन फिल्म्स रही। आपको बता दें कि सिद्धार्थ की फिल्मों में हमेशा से एक नया थीम देखने को मिलता है और इसलिए दर्शकों को उनकी फिल्में बेहद पसंद भी आती हैं। सिद्धार्थ की वॉर टू एक्शन को अलग लेवल पर लेकर जाएगी और इस फिल्म की स्टार कास्ट कमाल की होगी। आपको बता दें कि पहले पार्ट की तरह इस पार्ट में भी टाइगर और ऋतिक दिखेंगे, पर इस पार्ट में विलन की भूमिका प्रभास निभाते नजर आएंगे और ये बात फिल्म को और भी खास बना देती है। बाहुबली के ये मेगा स्टार केवल मशहूर ही नहीं है, बल्कि इनकी एक बड़ी फैन फॉलोइंग भी है और ये अब तक ग्लोबल आइकन भी बन चुके हैं। जिन भी फिल्मों में प्रभास काम करते हैं वो सुर्खियों में ही रहती है। वो अब अगर आमिर खान और सलमान खान से भी बड़े स्टार बन चुके हैं और जैसा कि साहो के साथ हुआ, उनकी फिल्म अच्छी नहीं होने के बावजूद भी दर्शकों की उनसे उम्मीद के कारण कई बार फिल्म फ्लॉप रहते हुए भी खूब कमाई कर लेती है। दरअसल होता यह है कि सारी ऑडियंस फिल्म देखकर ही फैसला लेना चाहती है कि प्रभा की फिल्म अच्छी है या बुरी, और इसी वजह से उनकी इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग कहीं ना कहीं फिल्म की कमाई में मददगार साबित होती है। आपको बता दें कि वॉर टू में अमेजिंग स्टार कास्ट की वजह से एफएम दर्शकों का भी साथ में मिल रहा है और अब तो इसके नाम ग्लोबल लेवल पर मशहूर हो जाएगा। प्रभास के नाम का इससे ऑफिशियली जो जुड़ गया है। वॉर का मशहूर गाना घुंघरू की वजह से भी फिल्म हिट हुई थी और ऐसे अच्छे और डांसिंग स्पेसिफिक सॉन्ग से दर्शकों को अक्सर लगता है कि फिल्म अच्छी होगी और सुनने में आया है कि वॉर टू में भी ऐसा ही एक गाना इंक्लूड किया जाएगा और एक आइटम सॉन्ग भी होगा। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि क्या इस फिल्म से भी जुड़ेगा वाणी कपूर का नाम। जहां फैंस वॉर के सीक्वल के लिए इंतजार कर रहे हैं, वहीं टाइगर श्रॉफ की हीरोपंती टू और बागी फोर भी रिलीज होने वाली है। उन्होंने कहा कि वो अपने छह साल के करियर में जो कुछ कर पाए हैं उसके लिए आभारी हैं और वह आगे भी मेहनत करते रहेंगे ताकि अच्छा काम करते रहें और अपने फैंस को खुश कर सके। तो क्या लगता है आपको, क्या मशहूर स्टार्स और आइटम सॉन्ग के होने से फिल्म की पब्लिसिटी पर फर्क पड़ेगा? कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। स्क्रिप्ट रिटन बाय संस्कृति चलन।